का नव संकल्प चिंतन शिविर और शिविर में चिंतन से पहले Avinash Pandey ने पसीना बहाया है। होटल ताज अरावली के जिम में उन्होंने कसरत की है। फिटनेस को लेकर काफी सजग हैं पांडे और होना भी चाहिए, क्योंकि कहते हैं कि स्वस्थ मन और स्वस्थ तन, उसके जरिए ही आप आगे की जंग को लड़ सकते हैं। और कांग्रेस के लिए एक लंबी जंग है 2023 2024, उसके लिए अगर आप फिट।